सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, आप सभी के निष्ठा के प्रशिक्षण चल रहे हैं। ये प्रशिक्षण आपके 15 जनवरी 2021 तक चलेंगे। जैसे ही आपके निष्ठा के प्रशिक्षण समाप्त होंगे, आपको सेवारत शिक्षक प्रशिक्षण करने होंगे। अभी आपके ब्लॉक के केवल 12 अध्यापकों के प्रशिक्षण चल रहे हैं, लेकिन जल्द ही सभी अध्यापकों को ये प्रशिक्षण करने होंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रशिक्षण है और काफ़ी मुश्किल प्रशिक्षण है। साथियों, इन प्रशिक्षण में एक प्रशिक्षण है सेवारत शिक्षक गणित प्रशिक्षण। ये बहुत ही मुश्किल प्रशिक्षण है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रशिक्षण है, क्योंकि इसमें गणित की बारीकियाँ बताई गई हैं, बहुत अच्छी अच्छी बात इसमें बताई गई है, तो इसलिए सभी अध्यापकों को ये प्रशिक्षण जरूर करना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम सेवारत शिक्षक गणित प्रशिक्षण के भाग 32 माध्यिका, बहुलक और आयत चित्र के असेसमेंट को देखेंगे कि इसके असेसमेंट में कौन-कौन से प्रश्न दिए गए हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। चलिए जानते हैं सेवारत शिक्षक गणित प्रशिक्षण के भाग 32 माध्यिका, बहुलक और आयत चित्र की प्रश्नोत्तरी के बारे में। इसके लिए हम अपने दीक्षा ऐप को ओपन करेंगे। जैसे हम दीक्षा ऐप को ओपन करेंगे और भाग 32 में पहुंचेंगे तो इसमें सबसे लास्ट में आपकी माध्यिका, बहुलक और आयत चित्र का असेसमेंट दिया हुआ है। इस पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे तो इसकी प्रश्नोत्तरी हमारे सामने होगी। इसकी प्रश्नोत्तरी में आपको 10 प्रश्न दिए गए हैं। क्या-क्या प्रश्न हैं देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न है 2 3 4 5 6 की माध्यिका क्या होगी। तो माध्यिका का मतलब जो मध्य का पद होता है। अगर आप इन्हें आंकड़ों को आरोही और अवरोही क्रम में करें और जो मध्य का पद होता है वह हमारी माध्यिका होती है। तो 2 3 4 में 4 मध्य का पद है तो इसकी माध्यिका 4 होगी। इस पे आप क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, अधिक बड़े आंकड़ों का वर्गीकरण आवश्यक होता है। बिल्कुल सही है। तो आपको सत्य और असत्य बताना है, तो ये कथन हमारा सत्य है। सत्य पे हम क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, माध्यिका वह पद है जो दिए गए आंकड़ों को दो समान भागों में विभाजित करता है, यानी दोनों तरफ बराबर बराबर आंकड़े हों तो उसे माध्यिका कहते हैं। ये कथन भी हमारा सत्य है। सत्य पे क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, आंकड़ों के समूह में सबसे अधिक बार आने वाले पद को क्या कहते हैं। जो आंकड़ों का समूह है उसमें सबसे अधिक बार जो पद आएगा उसे माध्य, माध्यिका, बहुलक और आयतचित्र। तो साथियों जो पद सबसे ज्यादा बार आता है तो उसे हम बहुलक कहते हैं। तो बहुलक इसका आंसर सही होगा। इस पे हम क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, बहुलक प्रक्षेप प्रेक्षण मात्र से ज्ञात किया जा सकता है। बिल्कुल सही है, प्रेक्षण मात्र से हम देख लेते हैं कि जो सबसे ज़्यादा बार आया है वही हमारा बहुलक है, तो ये आपका कथन सत्य होगा। सत्य पे क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है, वर्ग अंतराल 10 से 15 में वर्ग की उच्च सीमा क्या होगी? तो वर्ग अंतराल जो है आपका 10 से 15, इसमें निम्न सीमा तो आपकी 10 है, लेकिन उच्च सीमा इसमें क्या है हमारी 15 है। तो 15 पे क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। उसके बाद वर्ग अंतराल 10 से 20 में वर्ग की निम्न सीमा आपकी क्या होगी? तो वही मैंने बताया, जो पहले होता है वो निम्न सीमा होती है और जो बाद में होती है उच्च सीमा होती है। निम्न सीमा हमारी 10 है और उच्च सीमा 20 है, तो इसका 10 आंसर सही होगा। इस पे आप क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट आपका आयत चित्र दो आयामी चित्र होता है, यानी आयत चित्र आपका दो आयामी होता है। इसमें भी आपको बताना है क्या ये सत्य है और ये असत्य है। तो ये कथन भी हमारा सत्य है, सत्य पे क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है आपका आरोही व अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने की आवश्यकता होती है। तो जब हम जो माध्यिका होती है उसमें हमें आरोही और अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना पड़ता है, तभी हम माध्यिका निकाल सकते हैं। तो इसका आंसर माध्यिका में होगा सही, क्योंकि बहुलक को तो वैसे भी बता सकते हैं और समांतर माध्य को आपको मीन निकालना होता है, कोई दिक्कत इसमें नहीं होती। तो माध्यिका में इसका आंसर सही होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है 10 12 11 10 10 का बहुलक होगा। बहुलक का मतलब जो बार बार आया है, तो 10 इसका आंसर हमारा सही होगा। 10 पे आप क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। इस तरह से हमारे टोटल क्वेश्चन 10 हो जाएंगे। तो हम सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करें, क्योंकि हमने ऑप्शन भी ये किया है, तो सबमिट पे ऐसे ऐसे हम क्लिक करेंगे तो हमारा स्कोर हमारे सामने होगा। देखते हैं कितना स्कोर हमने इसमें प्राप्त किया है। तो हमारा 10 आउट ऑफ 10 इसमें स्कोर हो गया है। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।